Hello guys welcome to vision online study मैं हूँ युवराज मलिक एंड आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसमें मैं आपको एक big update देने वाला हूँ। अट्ठारह सौ चौरानवे एडिड सहायक शिक्षक भर्ती के बारे में, जिसमें एडिड स्कूलों में अट्ठारह पद पर भर्ती होनी है, जिसमें से 1504 जो पद हैं वो सहायक शिक्षक भर्ती के हैं और इसके अलावा लगभग 390 पद जो हैं वो हैं प्रधान अध्यापक के। तो लगभग डेढ़ हज़ार पद सहायक शिक्षक के लिए हैं और 390 पद हैं प्रधान अध्यापक के रहेंगे। उसकी big update है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि भर्ती किस प्रकार से होनी है और शासन के पास जो विज्ञप्ति गई है, मतलब जिस प्रकार का पैटर्न बनना है, पेपर होना है, कट ऑफ होनी है, उस पूरी जो शासनादेश जो हमारा शासन से मंजूर हो गया है उसके बारे में हम विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं। और जो पेपर होगा वो यूपी टेट के तुरंत बाद में होगा और इस पर भी हस्ताक्षर कर दिए गए हैं। तो पूरी वीडियो देखें अगले दो मिनट तक मेरे साथ और आपको सभी इंफॉर्मेशन, सभी अपडेट मिल जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहला है कि जो अट्ठारह सौ चौरानवे भर्ती है उसका अध्याचन भेजा जा चुका है और उस पर हस्ताक्षर भी जो उत्तर प्रदेश शासन के हस्ताक्षर हो चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट है जो न्यूनतम क्वालिफिकेशन है उसमें ग्रेजुएशन मांगी गई है, साथ में बीटीसी या बीएड किया होना चाहिए आपने, और इसी के साथ यूपी टेट का जो जूनियर वाला पेपर है वो क्लियर होना चाहिए। वैसे अभी यूपी टेट के जूनियर वाले पेपर की जो बात है ये 100% कंफर्म नहीं हुई है, हो सकता है इसको ज़रूरी ना भी किया जाए, लेकिन आप मानकर चले कि यूपी टेट का जो जूनियर वाला एग्ज़ाम है वो क्लियर होना चाहिए। ओके, सो इसके अलावा जो 390, 390 जो वैकेंसी है यानी प्रधान अध्यापक की 390 वैकेंसी जो प्रधान अध्यापक की है उसके लिए पाँच साल का जूनियर हाई स्कूल में एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप प्रधान अध्यापक बन पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है जो परीक्षा है वो वास्तुनिष्ठ होगी और ओएमआर आधारित होगी। ठीक है, और आगे चलता है टीईटी। टीईटी से उच्च स्तर का पेपर आएगा, मतलब जितना जितना एग्जाम का लेवल टीईटी में आता है जो कि बारहवीं स्तर का होता है, तो इसमें इससे उच्च स्तर का ग्रेजुएशन के लेवल का पेपर आने वाला है, जिसमें प्रधान अध्यापक की परीक्षा के लिए 50 वास्तुनिष्ठ प्रश्न अलग से आएंगे। ठीक है, जिसका समय आपको एक घंटा दिया जाएगा। जो प्रधान अध्यापक का पेपर है उसके लिए 50 प्रश्न अलग से होंगे, जिस पर एक घंटा आपको अलग से दिया जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। परीक्षा अवधि जो रहेगी मेन पेपर की, जैसे पेपर दो पेपर होने हैं, एक मेन पेपर होगा, एक प्रधान अध्यापक का अलग से पेपर होगा। जो जो मेन पेपर होगा उसकी अवधि ढाई घंटे की रहेगी। ठीक है, उसकी अवधि रहेगी ढाई घंटे की अवधि रहेगी। और इसके अलावा अगर हम बात करें कट ऑफ की, तो कट ऑफ पिछली जो हमारी प्राइमरी की भर्ती है उसकी कट ऑफ साठ पैंसठ थी, तो उसी के अकॉर्डिंग इसकी कट ऑफ भी साठ पैंसठ परसेंट रहेगी और इसमें अकेडमिक भी फाइनल मेरिट में ऐड जरूर होगी। ठीक है, ये वो बातें थी जो मुझे आपको बतानी थी, जो कि अट्ठारह सौ चौरानवे भर्ती से रिलेटेड है, जिसमें दो तरह के पद आ रहे हैं, जिसमें से 1504 पद जो हैं वो शिक्षक के हैं, सहायक शिक्षक के हैं, और तीन तीन सौ नब्बे पद जो हैं वो प्रधान अध्यापक के हैं। ठीक है, तो इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर आपको मुझसे पूछना हो तो कमेंट करके आप अपने डाउट मुझसे क्लियर कर सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने का जो लिंक है वो सब्सक्रिप्शन में दिया हुआ है, कमेंट में भी दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो जल्द से जल्दी ग्रुप में जुड़ जाइए और सभी अपडेट आप देख लेंगे। साथ ही साथ जो पैटर्न होगा, जो क्वेश्चन आने हैं, वो क्वेश्चन का सिलेबस लगभग लगभग सुपर टेट की तरह से होगा। ठीक है, तो जैसे ही कोई और इस भर्ती से अपडेट मिलती है वो आपको बता दी जाएगी। लेकिन यूपी टेट का एग्ज़ाम इससे पहले होगा, जहां तक का जहां तक की आशा लगाई जा रही है यूपी टेट का एग्ज़ाम पहले होगा और इससे इसका जो एग्ज़ाम है वो यूपी टेट के बाद में होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आज के लिए इतना ही, और जैसी कोई अपडेट मिलती है आपको बता दिया जाएगा। Thank you so much. आप ज़रूर ज़रूर टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं, जहां पर हर प्रकार की पीडीएफ नोट्स आपको मिलते हैं और साथ ही साथ सभी सटीक इंफॉर्मेशन भी आपको उस ग्रुप पर मिल जाएगी। धन्यवाद, thank you, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you.